Hey guys, तो कैसे हैं आप सब? Welcome back to twinturbo. तो टाटा की मोस्ट अवेटेड एसयूवी यानी कि tata blackbird को हाल फिलहाल में स्पाई शॉट करा गया है। देखने में ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लग रही है। साथ ही में इंडिया के अंदर ये Kia Seltos, Hyundai Creta, MG Astor, Volkswagen Taigun और स्कोडा कुशाक जैसी मिड साइज एसयूवी कार से कंपटीशन रखेगी। कब तक tata blackbird लॉन्च हो सकती है, किस प्राइस पॉइंट पे आएगी, कैसे लुक्स, फीचर्स और इंजन स्पेसिफिकेशंस इसके अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगे, सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो गाइज वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। tata blackbird अपने साथ काफ़ी सारे नए अपडेट्स लेके आने वाली है, चाहे वो नया पेट्रोल इंजन हो, एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम, नया लोगो या फिर बड़े साइज़ की इंफोटेनमेंट। सबसे पहले tata blackbird के एक्सटीरियर डिज़ाइन, डायमेंशंस और प्लेटफॉर्म के बारे में बात करें तो ये गाड़ी हमें J L R derived Alpha Arc platform के ऊपर बेस देखने के लिए मिलेगी। इसकी लेंथ 4400 mm, विड्थ 1800 mm और हाइट 1650 mm तक की रहने वाली है। वहीं इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब यानी कि 205 mm तक की रहेगी। ओवरऑल एक्सटीरियर से देखने में tata blackbird सफारी और हैरियर से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहने वाली है। फ्रंट में इस गाड़ी के अंदर हमें एक्सपेक्टेड है कि टाटा का नया लोगो देखने के लिए मिले। शार्प डिज़ाइन के साथ में LED DRLs, LED projector headlamps और फॉग लैम्प्स भी टॉप मॉडल तक एलईडी के अंदर ही रहने वाले हैं। एडिशनली इस गाड़ी के फ्रंट के अंदर हमें फ्रंट पार्किंग सेंसर्स और एडास का सेंसर भी देखने के लिए मिलेगा। साइड प्रोफाइल के बारे में बात करें तो tata blackbird के अंदर हमें टॉप मॉडल तक आर सेवनटीन इंचेस के dual tone diamond cut alloy wheels देखने के लिए मिलेंगे, जिनका डिज़ाइन सफारी से इंस्पायर्ड रहने वाला है। वहीं रियर में इस गाड़ी के अंदर हमें split LED tail lamp cluster दिया जाएगा, इंटीग्रेटेड पार्किंग लाइट्स और टर्न इंडिकेटर्स के साथ में। इसके अंदर हमें सीक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स देखने के लिए मिलेंगे। एडिशनली इस गाड़ी के रियर के अंदर हमें roof mount spoiler, roof mount stop lamp, rear wiper with washer, defogger, reverse parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines और सेफ्टी के लिए रिफ्लेक्टर्स भी दिए जाएंगे। लास्टली रूफ के फीचर्स के बारे में बात करें तो blackbird के रूफ के ऊपर हमें एक shark fin antenna, functional roof rails और एक बड़ा पैनोरामिक सनरूफ देखने के लिए मिलेगा, जो कि एंटी पिंच और रेन सेंसिंग फीचर के साथ में आएगा, कुछ वैसा ही जैसा कि हमें हैरियर या फिर सफारी के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। इस गाड़ी के ऑफ रोड कैरेक्टर को बढ़ाने के लिए इसके अंदर ऑल ओवर क्लैडिंग रखी जाएगी, साथ ही में अंडर बॉडी स्किड भी इस गाड़ी के अंदर रहने वाली है। ओआरवीएम्स पे हमें माउंटेड इंडिकेटर्स के साथ साथ 360 डिग्री कैमरास भी दिए जाएंगे।
आगे बढ़ते हुए tata blackbird के अंदर आने वाले इंजन ऑप्शंस और उनकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो गाड़ी के अंदर हमें तीन इंजन ऑप्शन देखने के लिए मिल सकते हैं, जिनमें सबसे पहला रहने वाला है एक नया 1.5 litre four cylinder turbocharge petrol engine. ये इंजन हमें 150 bhp के आसपास की पावर निकाल के देगा। फिलहाल ये टर्बो पेट्रोल इंजन टेस्टिंग के अंदर चल रहा है और कई सारी न्यूज़ के मुताबिक ये हमें हैरियर और सफारी के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। दूसरा, इसके अंदर रहेगा एक 1.5 litre four cylinder turbocharge diesel engine. ये हमें 108 bhp की पावर निकाल के देगा और 260 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। तीसरा, एक्सपेक्टेड है कि tata blackbird के अंदर हमें देखने के लिए मिले एक नया 1.5 litre four cylinder hybrid petrol engine.
बना लूँ एक वीडियो? Tata की है ये, है ना?
आप सब ज़रूर जानते होंगे कि आज के टाइम में मिड साइज एसयूवी के सेगमेंट में हाइब्रिड इंजन्स भी आने लगे हैं, चाहे वो मारुति सुजुकी ग्रैंड विटारा हो या फिर Toyota Urban Cruiser Hyryder.
टाटा की बैजिंग है आगे। नहीं लगाऊँ? टाटा है ना? अब लगा तो है बैज आगे।
इसलिए कंपटीशन में बरकरार रहने के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि blackbird के अंदर भी एक हाइब्रिड इंजन हमें दिया जाए। आगे बढ़ते हुए ट्रांसमिशन ऑप्शंस के बारे में बात करें तो इस गाड़ी के अंदर हमें सिक्स स्पीड मैनुअल, एएमटी और डीसीए गियरबॉक्स देखने के लिए मिलेगा। साथ ही में गाड़ी के अंदर पैडल शिफ्टर्स भी आ सकते हैं। इस गाड़ी के अंदर हमें टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन भी देखने के लिए मिल सकती है। साथ ही में blackbird के अंदर कई सारे ड्राइविंग मोड्स भी रहने वाले हैं, जैसे कि रेन, अर्बन, इको और सिटी जैसे ड्राइविंग मोड्स। आगे बढ़ते हुए tata blackbird के इंडिया के अंदर प्राइस और LAUNCH DATE के बारे में बात करें तो इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड एक्स शोरूम प्राइस हमें 12 लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिल सकता है। वहीं इस गाड़ी की एक्सपेक्टेड LAUNCH DATE 2023 के सेकेंड क्वार्टर तक रहने वाली है। आगे बढ़ते हुए tata blackbird के इंटीरियर के लुक्स, डिज़ाइन और फीचर्स के बारे में बात करें तो जितनी प्रीमियम ये गाड़ी एक्सटीरियर से रहने वाली है, उतने ही प्रीमियम फीचर्स इस गाड़ी के इंटीरियर में भी हमें देखने के लिए मिलेंगे। सबसे पहले इस गाड़ी का interior dual tone colour combination के साथ में आएगा और इसकी अपॉल्स्ट्री हमें टॉप मॉडल तक लेदर के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। इस गाड़ी के अंदर हमें नए जनरेशन का फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील दिया जाएगा, जिस पे हमें टाटा के नए लोगों के साथ साथ अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी देखने के लिए मिलेंगे। ये स्टीयरिंग व्हील टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट्स के साथ में आएगा। बात करें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में तो tata blackbird के अंदर हमें टॉप मॉडल तक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड रहने वाला है। इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर हमें एडास की कई सारी वार्निंग्स, साथ ही में lane change assist with camera जैसे कई सारे सेफ्टी फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हुए इस गाड़ी के अंदर आने वाले इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में बात करें तो blackbird के अंदर हमें एक नई 10 इंचेस की फ्लोटिंग टच स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी, जिसके अंदर सभी तरह की कनेक्टिविटीज़ जैसे कि एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले और ब्लूटूथ भी वर्किंग में रहने वाली है। साथ ही में एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेसली सपोर्टेड इसके अंदर रहेंगे। ये टच स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और लैग फ्री होने के साथ साथ अपने साथ आईआरए टेक्नोलॉजी भी लेके आएगी, जिसमें हमें geo fencing, last location, last top speed जैसे कई सारे मोबाइल कनेक्टेड फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं।
इस गाड़ी के अंदर डुअल जोन एसी आएगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स के साथ में। ग्लोव बॉक्स भी कूल रहने वाला है। साथ में फ्रंट में ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स और रेन सेंसिंग वाइपर्स BLACKBIRD के अंदर हमें दिए जाएंगे। Driver side all four power windows और ओ के कंट्रोल रहने वाले हैं। साथ ही में इस गाड़ी के अंदर अम्ब्रेला होल्डर्स भी आएंगे। आई हमें ऑटो डिमिनिशिंग के साथ में दिया जाएगा और O R V Ms, auto fold electrical adjustments, mounted indicators और 360 डिग्री कैमरा सपोर्ट करने वाले हैं। फ्रंट की दोनों सीट्स हमें सिक्स वे एडजस्टेबल देखने के लिए मिलेंगी, जो कि इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट्स के साथ में आएंगी। साथ ही में इसके अंदर हमें मेमोरी फंक्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा।
बना लूँ एक वीडियो।
फ्रंट की दोनों सीट्स डुअल जोन वेंटिलेशन भी सपोर्ट करेंगी।
टाटा की है ये, है ना?
ड्राइवर और को पैसेंजर के लिए हमें स्लाइडिंग आर्मरेस्ट, वायरलेस चार्जर और कप होल्डर्स देखने के लिए मिलेंगे।
टाटा की बैजिंग है आगे,
साथ ही में BLACKBIRD के अंदर एक्सपेक्टेड है हमें इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक्स दिए जाएं होल्ड के फीचर के साथ में।
नहीं लगाऊं? टाटा है ना? अब लगा तो है बैज आगे।
ट्रांसमिशंस में इस गाड़ी के अंदर हमें सिक्स स्पीड मैनुअल, एएमटी और डीसीए गियरबॉक्स दिया जाएगा। वहीं रियर पैसेंजर्स के बारे में बात करें तो रियर सीट 60-40 स्प्लिट रेशियो के अंदर आएंगी, जिनके अंदर एडजस्टेबल हेडरेस्ट रहेंगे। सेंटर में इंटीग्रेटेड आर्मरेस्ट रहेगा ट्विन कप होल्डर्स के साथ में। रियर पैसेंजर्स के लिए हमें सेपरेट एसी कॉन्स और चार्जिंग सॉकेट्स भी दिए जाएंगे। इस गाड़ी के अंदर लेग रूम और हेडरूम भी काफ़ी अच्छा खासा रहने वाला है। बूट स्पेस गाड़ी के अंदर फाइव पैसेंजर के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। बूट के अंदर हमें लगेज रैम्प्स के साथ साथ सेम साइज़ का स्पेयर व्हील भी देखने के लिए मिल जाएगा। इंटीरियर में रूफ के ऊपर हमें केबिन लाइटिंग, सनग्लास होल्डर्स और बड़ा पैनोरामिक सनरूफ देखने के लिए मिलेगा। आगे बढ़ते हुए TATA BLACKBIRD के सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले ये गाड़ी हमें अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म के ऊपर बेस देखने के लिए मिलेगी, जिस पे बेस पहले से ही दो कार्स फाइव स्टार की एनकैप सेफ्टी रेटिंग अचीव कर चुकी हैं। इसके अंदर हमें सभी तरह के बेसिक सेफ्टी फीचर्स जैसे कि top of the line variant तक minimum six airbags, front disc brake, rear drum brakes, ISOFIX seat mounts और हर पैसेंजर के लिए थ्री पॉइंट सीट बेल्ट्स इस गाड़ी के अंदर रहने वाली हैं। एडवांस फीचर्स में इसके अंदर हमें front parking sensors, rear parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines और 360 डिग्री कैमरा भी दिया जाएगा। इस गाड़ी के अंदर हेड्स अप डिस्प्ले भी रहने वाला है। साथ ही में ABS, EBD, ECS, traction control, hill start assist, hill hold assist, roll over mitigation, engine immobiliser और टीपीएमएस जैसे फीचर्स भी गाड़ी के अंदर रहेंगे। कई सारे रूमर्स के मुताबिक TATA BLACKBIRD के अंदर हमें एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम भी देखने के लिए मिलेगा, यानी कि इस गाड़ी की सेफ्टी काफ़ी ज़्यादा टॉप नॉच रहने वाली है।
बना लूँ एक वीडियो। टाटा की है ये, है ना?
बाकी गाइस TATA BLACKBIRD के बारे में आप सबका क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताना।
टाटा की बैजिंग है आगे, नहीं लगाऊं?
अगर आप लोग चाहो मैं किसी पर्टिकुलर कार या फिर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं।
टाटा है ना? अब लगा तो है बैज आगे।
बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप से वीडियो आप सबको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर ये वीडियो आप सबको पसंद आई तो एक लाइक कर देना और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो के अंदर।